Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 26 दिसंबर 2023 के प्रमुख समाचारों को देखते हैं। आज के अगर प्रमुख समाचारों पर गौर करें तो तीन प्रमुख न्यूज है। पहला है कि भारत विकसित भारत की तरफ यात्रा कर रहा है, यानी भारत एक विकसित भारत बनता जा रहा है। एक्चुअल में ये आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में डॉक्टर अशोक गुलाटी, जो एक काफ़ी फेमस अर्थशास्त्री रहे हैं, उनके द्वारा लिखा गया है। तो इसको हम समझेंगे कि आप लोग बहुत सुन ही रहे होंगे कि भारत विकसित भारत हो रहा है, भारत सरकार विकसित भारत संकल्प यात्रा चला रही है, जो कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित भारत बनना है। तो ये सारी चीज़ें इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। जहाँ तक दूसरा समाचार है वह है कि अभी हाल ही में एच सी एल टेक्नोलॉजी पर एक रैंसमवेयर अटैक हुआ है। तो ऐसे में हम समझेंगे कि रैंसमवेयर अटैक उस पर हुआ है वो क्या है, और मेन ये है कि रैंसमवेयर क्या होता है और भारत में उसकी क्या स्थिति है और ये आईटी इंडस्ट्री पर ही क्यों ज़्यादा प्रभाव कर रहा है। जहाँ तक तीसरा समाचार है वो है कि कल ही भारत के विदेश मंत्री पाँच पाँच दिन के दौरे पे रूस की यात्रा पे गए हैं, यानी वो पच्चीस दो पच्चीस से लेके अट्ठाईस तक पाँच दिवसीय यात्रा पे वो रूस की यात्रा पे गए हैं। और अमूमन जो है एक पिछला साल छोड़ दिया जाए तो उसके पहले ये जो दिसंबर में हर वर्ष जो है एक शिखर सम्मेलन होता था भारत और रूस का, जिसमें एक दूसरे के राष्ट्राध्यक्ष एक दूसरे के यहाँ यात्रा करते थे। हालांकि रूस यूक्रेन युद्ध के बाद से प्रधानमंत्री जी को जाना है, लेकिन वो नहीं जा पाए हैं, इस बार भी नहीं गए हैं। हालांकि उसकी जगह रूस के भारत के विदेश मंत्री वहाँ पे पाँच दिवसीय यात्रा पर गए हैं। तो हम समझेंगे कि कैसे भारत रूस का संबंध क्या है, कैसे क्या है, और इस समय जो कि अमेरिका और इस तरह के साथ हमारे संबंध भी हैं और थोड़ी चुनौतियां भी हैं, ऐसे में क्यों ये महत्वपूर्ण है, इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, आइए जहाँ तक पहला समाचार देखते हैं, भारत विकसित भारत बनने की यात्रा। देखिए, ये लेख जो है इंडियन एक्सप्रेस में आया हुआ है, उन एडिटोरियल में डॉक्टर अशोक गुलाटी हैं, वो डिस्टिंग्विश प्रोफेसर हैं I C R I E R, Indian Council of Research for International Economic Relations, इसके वो हैं। वो सी ए सी पी में भी, मतलब आप समझ लीजिए कि वो संस्था जो कि एम एस पी जारी करती है, उसके वो अध्यक्ष भी रहे थे ग्यारह से चौदह। तो काफ़ी सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं और ख़ासतौर से एग्रीकल्चर और इकोनॉमिक्स उसके सेक्टर पे इनका अनुभव है। इनके द्वारा लिखा गया यह लेख है कि भारत, जैसे कि अभी सरकार विकसित भारत यात्रा चला रही है और उसको लेकर अलग-अलग कुछ लोग कहते हैं, सरकार कहती है कि हम पा जाएंगे, विश्व बैंक भी कहता है, विश्व बैंक के जो यहाँ के कंट्री हेड उनका भी कहना है कि अगर भारत थोड़ा सा कुछ काम कर ले तो आसानी से पा जाएगा, लेकिन कुछ विचारक ऐसे हैं, इतिहासकार, जो कहते हैं कि नहीं पाएगा। तो इन सब पे छोड़ते हुए इसको समझते हैं। इन्होंने बढ़िया से समझाया है कि कैसे ये पा सकता है, विकसित भारत क्या होता है, विकसित देश क्या होता है, विकसित देश होने के लिए क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या हम उस दिशा में चल रहे हैं, अगर चल रहे हैं तो निश्चित रूप से पा जाएंगे, नहीं चल रहे होंगे तो नहीं पाएंगे। ठीक है, तो उसी लिए उसी के संदर्भ में हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। आ, परिचय की बात जहाँ तक करें तो ये देखिए, आ, इनका कहना है कि किसी भी देश का जो सामाजिक आर्थिक ढांचा होता है और उस उसमें जो परिवर्तन होता है, उसमें परिवर्तन में जो लीडरशिप की भूमिका होती है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। क्योंकि आप अगर आप सिंगापुर को आज सिंगापुर देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं उसमें एक एक विजनरी लीडर्स का वहाँ पे योगदान रहा है, जिनका लंबा समय तक शासन रहा है और उनके विजन के कारण आज सिंगापुर जो है साउथ ईस्ट एशियन कंट्री में एक आप कह सकते हो कि एक उभरता उभरता क्या एक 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 अलग उसका पहचान है। तो वहाँ की प्रतिव्यक्ति आय और सारी चीज़ें देखा जाए तो बिल्कुल अलग ही है वो अपने आसपास के क्षेत्र से। तो कहीं ना कहीं जो लीडरशिप होता है, चाहे डेमोक्रेटिक हो या कोई भी लीडरशिप हो, वो उसकी जो मंतव्य होती है या सरकार जो उसकी विचारधारा होती है वो कहीं ना कहीं देश के सामाजिक आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है, इसमें कोई शक नहीं है। और आज़ादी के बाद से ही दशक से हमारे जितने भी राजनेता रहे हैं वो कमोवेश रूप से वो अपनी अपनी भूमिका को निभाते रहे हैं। ठीक है, वर्तमान सरकार जो है, चूँकि आज़ादी का पिछले साल पचहत्तरवां वर्षगांठ मना रही है, अमृत वर्ष, और उसके बाद की 25 साल इंडिया 2047 के नाम से जो है ये अगला जो 25 साल ये चल रहा है यहाँ से लेके दो हज़ार सैंतालीस तक, इसको अमृत काल के रूप में मना रही है। अमृत काल में हमारा लक्ष्य है कि दुनिया को एक विकसित, मतलब हम भारत दुनिया का एक विकसित देश हो जाए। तो इसमें हम इस आर्टिकल में डॉक्टर अशोक गुलाटी ये समझाने की कोशिश करते हैं कि आर्ट विकसित देश हो जाए और भारत एक विकसित देश की यात्रा पे चल रहा है, इसको कैसे समझा जाए। उसके लिए सबसे पहले है कि हमें ये समझना पड़ेगा कि विकसित देश होता क्या है, किसे एक विकसित देश कहा जाएगा, किसे आप जो आप समझ सकते हैं एक विकसित देश वो होगा अगर सामान्य तौर से देखा जाए कि जहाँ पे लोगों की आ, लोगों की आय बेहतर हो, आ, लोगों का जो इन, जो इस देश का इंफ्रास्ट्रक्चर हो वो बेहतर हो, गरीबी कम हो, लोगों का जीवन स्तर अच्छा हो, आ, उनका जीडीपी का आकार बहुत बेहतर हो, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन कुछ पारिभाषिक शब्दावलियां भी है, चूँकि अब हम भारत को एक विकसित देश बनाना चाह रहे हैं तो वैश्विक स्तर पे, तो वैश्विक स्तर पे जो विश्व बैंक की एक परिभाषा है, जो उसे विकसित देश, किसी देश को विकसित देश मानता है या उच्च आय वाला देश मानता है, उसको वो प्रति व्यक्ति जो है आय, यानी किसी भी देश की जो जनसंख्या उसका जो प्रति व्यक्ति आय है उसके आधार पे मापता है। और जो विश्व बैंक है ये उच्च आय वाली जो अर्थव्यवस्था है, यानी इसी को विकसित देश माना जाता है, ठीक है। इसमें जो आधार मानता है वह प्रति व्यक्ति के आधार पर मानता है और वो उन अर्थव्यवस्थाओं को मानता है जिनका वार्षिक प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय, यानी सकल घरेलू उत्पाद नहीं, यहाँ पे जीएनआई की बात कर रहा है, जीएनआई एंड जीडीपी दोनों में थोड़ा सा अंतर है, बता देते हैं हल्का सा। जीएनआई मतलब आपके जितने भी नागरिक हैं, आपकी सीमाओं में जितने भी नागरिक हैं उनका प्रति व्यक्ति आय, घरेलू उत्पाद आपकी सीमाओं में जितना टोटल उत्पाद होता है। तो जीडीपी और जीएनआई में अंतर होता है कि कुछ आपके लोग जो है, आपके नागरिक बाहर रह रहे हैं, उनकी कमाई आप में जुड़ जाएगी और कुछ विदेशी यहाँ पे कमा रहे हैं, ये चीज़ें बाहर चली जाएगी, तो आपका जीएनआई निकलेगा, ठीक है। तो प्रति व्यक्ति आय के लिए जीएनआई सकल राष्ट्रीय आय वो जब है तेरह हजार आठ सौ छियालीस डॉलर, तेरह हजार आठ सौ छियालीस डॉलर से ज़्यादा होगा प्रतिवर्ष, तो माना जाएगा कि अर्थव्यवस्था जो है वो विकसित देश है, वो उच्च आय वाली अर्थव्यवस्था है। उसी तरह से अगर अर्थव्यवस्था चार हजार चार सौ छियासठ से तेरह हजार आठ सौ पैंतालीस डॉलर के बीच में हो तो ये माना जाएगा कि उच्च मध्य वर्ग है, उच्च, उच्च मध्यम आय वाली देश है। और ये तेरह ग्यारह सौ छत्तीस से लेके चार हजार चार सौ पैंसठ डॉलर के बीच में रहेगा तो ये माना जाएगा कि निम्न मध्यम वर्ग आय का देश है। जहां तक भारत का प्रश्न है, अभी भारत की जो आय है वह लगभग दो हज़ार चौबीस डॉलर या इसी के आसपास है, है ना। तो ये देखा जाए तो हम अभी निम्न मध्यम आय वर्ग वाले देश में हैं और अगर हमें उच्च आय वाली देश में बनना है, यानी हमें विकसित देश बनना है दो हज़ार सैंतालीस तक, तो हमें दो हज़ार सैंतालीस तक तेरह हज़ार आठ सौ छियालीस डॉलर जो प्रति व्यक्ति जीएनआई है, इससे बेहतर होना होगा, तभी हम एक उच्च, एक विकसित देश का जो है, एक जो विश्व बैंक का जो एक, एक नॉर्मल है, इसमें कमियां हो सकती है, लेकिन एक जो नॉर्मल है उसके आधार पे हमें विकसित देश माना जाएगा दुनिया से नज़र से, ठीक है। तो ये हमें पार करना है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा? तो अब प्रश्न है कि क्या भारत में ये संभावना है कि अभी दो हज़ार बाईस सौ के डॉलर के आसपास है, क्या ये तेरह हज़ार आठ सौ छियालीस डॉलर से ज़्यादा हो सकता है अगले 25 सालों में? तो इसको देखना पड़ेगा। इसके लिए जो विश्व बैंक और आईएमएफ जैसी संस्थाएँ हैं वो इसकी संभावना की जांच के लिए वो तीन प्रमुख संकेतक देती हैं कि हमें समृद्धि के तीन प्रमुख संकेतक को देखने की जरूरत है कि अगर किसी देश में ये तीन संकेतक हैं तो ये माना जा सकता है कि वो देश समृद्धि की तरफ चल रहा है, वो विकास की तरफ चल रहा है। पहली बात जो कि सबको और बहुत आम है वह है कि समग्र रूप से जीडीपी का बढ़ना और साथ ही साथ प्रति व्यक्ति आय का बढ़ना, यानी निर्दिष्ट और लंबी अवधि में समग्र सकल घरेलू उत्पाद और प्रति व्यक्ति आय में जो निरंतर वृद्धि होती रहे, यानी लंबे समय, ये नहीं कि इस साल बढ़ गया अगले साल ना बढ़े, नहीं, लगातार अगर ये बढ़ता रहता है तो ये माना, और प्रति व्यक्ति आय में भी लगातार ये वृद्धि होती रहती है तो ये माना जाएगा कि एक पहला वाला जो कोटेशन है कि हाँ ठीक है, विकसित एक विकास देश, विकसित देश की तरफ हम बढ़ रहे हैं। दूसरा जो है उसमें है कि देश में आय की असमानता में बदलाव, यानी जो देश की आय हो सकता है, जैसे समझिए कि दस लोगों का परिवार है, पहले सौ रुपए कमाता हो तो प्रति व्यक्ति दस दस रुपए हो गया, उसमें हो सकता है कोई आदमी पचास कमा रहा हो, कोई चालीस कमा रहा हो, कोई बीस कमा रहा हो, कोई दस कमा रहा हो, ठीक है। तो इसका मतलब है कि एक आय का तो असमानता रहेगा, पूर्ण समानता तो एक दिवा स्वप्न है, कल्पना है, फिर भी अब हो सकता है कि अगले साल वो सौ रुपए बढ़ के डेढ़ सौ रुपए हो जाए, ठीक, तो प्रति व्यक्ति आय भी बढ़ गई, भाई दस रुपए पहले थी अब पंद्रह रुपए हो गया। लेकिन हो सकता है कि उसमें कोई जो है सौ रुपए कमाए या कोई अस्सी रुपए कमाए, साठ रुपए कमाए, बाकी लोग कम हो जाए, तो एक गैप बढ़ जाता है। तो इससे भी विकसित देश नहीं हो पाएगा, क्योंकि कुछ लोग तो गरीबी रेखा के नीचे फिर धीरे, तो उसमें क्या होगा कि आय प्रति व्यक्ति जीडीपी बढ़े, ओवरऑल बढ़े, लोगों का प्रति व्यक्ति भी बढ़े, कि जनसंख्या जिस तरह से बढ़ रही हो, जनसंख्या बढ़ती ही है, उसके साथ साथ उससे ज्यादा हमारी आय बढ़े, साथ ही में जो आय की असमानता है वो बराबर हो या कम होती रहे। पता चला कि आय की असमानता बढ़ जाएगी तो कुछ टॉप के लेवल के ही लोग जो है अमीर होते जाएंगे और ओवरऑल उसका फायदा नहीं मिलेगा। तो उसमें है कि आय की असमानता में बदलाव हो यानी कमी होती जाए। और साथ ही में इसके बाद क्या है कि ये इसके साथ साथ है कि जो देश की मुद्रा है उसमें मुद्रास्फीति की दर और विनिमय दर ये भी संतुलित रहे, यानी कि जो हमारा जैसे देखिए जो जीडीपी होता है उसका जो अनुपात, उसको जो नापा जाता है वो एक वर्ष की, एक वर्ष की अवस्था में किसी देश की सीमा में एक वर्ष की अवस्था में उत्पादित कुल वस्तुओं और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य। तो जो मुद्रा का मूल्य है अगर वो स्थिर या एक, एक स्थिर दर से अगर है, यानी बहुत ज्यादा मुद्रास्फीति नहीं है, या जो हमारा विदेशी, विदेशी देशों के साथ हमारा जो बहुत अवमूल्यन न है, तो ये माना जाता है कि ये सारी कंडीशन होगी तो ये होगा कि देश अब विकास की तरफ हो रहा है। अब जरा हम देखते हैं कि ये चीजें, ये प्रमुख संकेतक है जिनका उपयोग अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक करता है। इसमें कमियां हो सकती है, लेकिन यही अभी है जिसको आधार बना के माना जाता है कि देश विकास कर रहा है कि नहीं।
भारत पर आईएमएफ की जो नवीनतम रिपोर्ट 2023 है, अभी जो हमने हाल ही में पढ़ाया था सितंबर में, सितंबर के अक्टूबर में, उसमें यह बताया गया है कि वैश्विक परिस्थितियां निराशाजनक है, इसके बावजूद भी भारत बहुत उज्जवल स्थान रखता है, यानी भारत बेहतर दृष्टि से आर्थिक विकास कर रहा है। ठीक है, अब आइए समझते हैं कि भारत के आबादी के बाद यानी आजादी के बाद से भारत की विकास यात्रा क्या रही है। जैसे अगर हमें लगना है कि भारत सैंतालीस तक विकास की यात्रा कर लेगा, और वो जो विकास यात्रा है सैंतालीस से दो हज़ार, उन्नीस सौ सैंतालीस से दो हज़ार सत-, अ, दो हज़ार सैंतालीस पूरा सौ साल की है। हमने पचहत्तर साल कर लिया है, अभी पच्चीस साल करना है, और हमने इस सौ सालों में हमने लक्ष्य रखा कि अगले पच्चीस साल में हम विकसित देश हो पाएंगे। तो हम देखते हैं कि सैंतालीस से अभी तक यानी पचहत्तर सालों में क्या हुआ है और आगे क्या होना है। ठीक है, तो देखिए कि विश्व बैंक के मुताबिक जो है, विश्व बैंक के मुताबिक भारत को टू ट्रिलियन डॉलर यानी दो हजार डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने में, यानी अब आजादी के बाद से लेके जब भारत टू ट्रिलियन डॉलर की इकानमी बना, ठीक, उसमें हम बने उन्नीस सौ सैंतालीस से शुरू हुआ, दो हज़ार चौदह में आके भारत लगभग दो ट्रिलियन डॉलर की इकानमी, थोड़ा सा ज्यादा, मतलब हमने सैंतालीस से लेके दो हज़ार चौदह तक यानी सड़सठ साल लग गए हमको अर्थव्यवस्था में यही दो, दो ट्रिलियन डॉलर, आ, ट्रिलियन डॉलर यानी दो हज़ार अरब डॉलर जोड़ने में हमको सैंतालीस से, अ, चौदह तक यानी सड़सठ साल लगे, यानी पहला दो ट्रिलियन डॉलर लगा सड़सठ साल में। ठीक, अब दो हज़ार चौदह में हम दो ट्रिलियन डॉलर थे, अभी हम थ्री पॉइंट सेवन वन, कुछ लोग कह रहे हैं चार ट्रिलियन डॉलर। जो अनुमान आंकड़ा है जो बिल्कुल सही है कि दो हज़ार चौबीस के अंत में यानी अगले दस वर्षों में यानी दो हज़ार चौबीस तक हम चार ट्रिलियन डॉलर हो जाएंगे। यानी कि ये जो तो, दो ट्रिलियन डॉलर जुड़ा उसके लिए हमें लगा दस वर्ष, यानी पिछला दो ट्रिलियन डॉलर जोड़ने में हमको लगा सैंतालीस वर्ष, उसके बाद का दो ट्रिलियन डॉलर लगा हमें दस वर्ष। और जो अनुमान है जिस तरह से हम चल रहे हैं, क्योंकि देखिए होता क्या है कि यहां पे दो ट्रिलियन डॉलर यानी दस साल में दूना हो गया। इसको लेकर कांग्रेस के कई सारे वित्त मंत्री जो चिदम्बरम की क्या आप दस साल में मनमोहन सरकार में दूना हुआ था, क्या इसमें दूना हो जाएगा, ढाई गुना हो जाएगा, वो आप कह सकते हो, ठीक है, दूना तो हो रहा है लेकिन वो ढाई गुना की बात करते हैं। लेकिन हम यहाँ इन सब पचड़ों में नहीं पड़ते हैं, सारे सरकारों के समय में डेवलपमेंट हुआ है, कब से हुआ है वो भी हम बताएंगे, ठीक है। यहां पे क्या है कि हमें देश के रूप में सोचना है कि हमने पहला जो दो, दो ट्रिलियन डॉलर का मार्क पाया वो सड़सठ वर्षों में पाया, दूसरा जो पाया हमने दस साल में पाया, पा लेंगे, तीसरा सब कुछ ठीक रहा तो दो हज़ार उनतीस तक हमें माना जा रहा है कि हम, अ, दो हज़ार उनतीस तक छह ट्रिलियन डॉलर हो जाएंगे, यानी कि अगला जो दो ट्रिलियन जोड़ेंगे हम पांच वर्ष में जोड़ देंगे।
क्यों? क्योंकि चार ट्रिलियन का डेवलपमेंट होगा, चार ट्रिलियन पर डेवलपमेंट होगा। हम अगला जो है वह पांच वर्ष में ही जोड़ देंगे और ये फिर घटता जाएगा। ऐसे में अगर सब कुछ ठीक रहा, अगर सब कुछ ठीक रहा तो भारत निश्चित ही दो हज़ार सैंतालीस तक एक विकसित देश की अर्थव्यवस्था को पा लेगा। क्यों? क्योंकि अब जो आबादी, जैसे इस दौर में जो 90 से 2001 या 2000, 2011 तक का समय है, वो बहुत तेजी से हमारी अर्थव्यवस्था, हमारी आबादी बढ़ी, अर्थव्यवस्था बढ़ी, निश्चित रूप से अर्थव्यवस्था बढ़ी, लेकिन आबादी उससे ज्यादा तेज से, तो प्रति व्यक्ति आय में हमें कमी समझ में आई, ठीक है। और ये जो अंतर अभी दिख रहा है ये 24 तक, ये ज्यादा, क्योंकि इसमें दो साल कोरोना के भी हैं, ठीक है, उसमें किसी का नहीं है। और अगर अभी भी कोरोना जैसी आपदा आ जाएगी तो नहीं पाएगा। पहली बात, पहला राइडर इन्होंने लगाया कि अगर कोरोना जैसी आपदा आ जाए या कोई बहुत विश्व युद्ध शुरू हो जाए या कोई बहुत उथल पुथल हो जाए, गृह युद्ध हो जाए या कुछ भी हो जाए तो शायद नहीं पा सकता। लेकिन जिस स्थिति में हम अभी चल रहे हैं, अगर ऐसे चलते रहे तो हमारा उनतीस तक ही हम छह ट्रिलियन डॉलर हो जाएंगे। फिर उसके बाद उस तरह बढ़ते बढ़ते हम बड़े आसानी से जो है दो हज़ार सैंतालीस तक ये आंकड़ा हमारा पैंतीस ट्रिलियन डॉलर का है। पैंतीस ट्रिलियन डॉलर यानी पैंतीस हजार अरब डॉलर का हमारा आंकड़ा हो जाएगा। और हम बड़े आराम से फिर हम आराम से चौदह हजार पंद्रह हजार का जो पंद्रह हजार डॉलर का प्रति व्यक्ति आय जो है हम उसको आसानी से पालेंगे, ऐसा अनुमान है, ठीक है। और रही बात क्रय शक्ति क्षमता की दृष्टि से, तो भारत पहले से ही टेन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हो गया है। अब कहेंगे सर ये क्रय शक्ति क्षमता क्या है और टेन ट्रिलियन डॉलर का क्या है? देखिए, हम अभी अपनी इकोनॉमी को डॉलर के टर्म में कर रहे हैं, अमेरिका को भी डॉलर के टर्म में कर रहे हैं, चीन को भी डॉलर के टर्म में कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन डॉलर, एक डॉलर अमेरिका में जो खरीदता है और एक डॉलर भारत में जो खरीदता है उसमें बहुत अंतर है, समझ रहे हैं। यानी अमेरिका में अगर एक डॉलर एक पेन को खरीदता है तो यही वही एक डॉलर भारत में तीन पेन को खरीद सकता है। यानी कि भारत में डॉलर की क्रय शक्ति क्षमता ज्यादा है। यानी जो हमारी अर्थव्यवस्था, हम जो वस्तुएं और सेवाओं को, देखिए जीडीपी का आकार तो वस्तु और सेवाओं, हम वो जो वस्तुएं और सेवाओं को गिनते हैं वो भारत में क्रय शक्ति क्षमता के आधार पर देखा जाए तो भारत आज ही तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, वैसे पांचवी अर्थव्यवस्था है, ठीक है। तो कुल मिला के ये चीजें हैं कि अभी इस तरह की चीजें चल रही है, ठीक है। और इसमें जैसे ये हुआ, ये दिख रहा है तो कैसे हुआ, इसमें सबसे बड़ा योगदान अगर देखा गया है तो इक्यानवे के बाद की आर्थिक नीतियां और उसके बाद लगातार सरकारों ने उसको लेकर आगे बढ़ा है। तो आर्थिक जो इक्यानवे के बाद की आर्थिक एक प्रमुख कारक है आर्थिक सुधार आए, जिसमें क्या आया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। इसको हम चलते रहे और इसमें विभिन्न सरकारों के तहत अलग-अलग चला और इसमें सब चीजें हुई। मनमोहन सिंह का कार्यकाल 2004 से 2014 तक सकल घरेलू उत्पाद 0.71 से लेके ट्रिलियन से दुगना होके 2.4 ट्रिलियन डॉलर हो गया। यानी देखिए कि ये लगभग सवा दो गुना हो गया। यही बात चिदम्बरम जी कह रहे हैं कि क्या ये, अ, 10 साल में हो जाएगा, तो उम्मीद है कि हो जाएगा, ठीक है, कम ज्यादा मिला के हो जाएगा। तो लगभग देखिए ये चीजें सरकारें लगभग एक जैसे ही सभी दिशा में, सकारात्मक दिशा में ही काम कर रही हैं, ठीक है। तो ऐसे में अब वर्तमान सरकार क्या कर रही है, लोगों को बुनियादी सुविधाएं प्रदान कर रही है, बुनियादी ढांचा विकास कर रही है, जैसे शौचालय, पीने का पानी, पीएम आवास योजना, पक्के घर, बिजली तक पहुंच, सब शामिल है। इससे क्या हो रहा है कि अर्थव्यवस्था में लोगों का कल्याण भी हो रहा है, साथ ही साथ अर्थव्यवस्था में विकास भी हो रहा है, क्योंकि ये सारी चीजें जब खर्च हो रही है तो लोग अर्थव्यवस्था में एक्टिविटीज भी हो रही है, साथ ही साथ लोगों का कल्याण, लोगों का बेहतर हो रहा है, लोगों का जीवन स्तर हो रहा है, शिक्षा का स्तर बेहतर हो रहा है, स्वास्थ्य का स्तर बेहतर हो रहा है, तो उनकी गुणवत्ता बढ़ रही है, उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है। और वैसे भी हम डेमोग्राफिक डिविडेंड की स्थिति में हैं, दुनिया में सबसे बेहतर स्थिति में है, ऐसे में ये चीजें हमें और भी बेहतर रिजल्ट दिखाने लगेगी, ठीक है। अगर यही आगे बढ़ना जारी रहा, हम उदार बाजार नीतियों के साथ साथ ये कहते हैं गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और कौशल निर्माण के माध्यम से चलते रहे, तो 2047 तक विकसित भारत का सपना भारत की पहुंच में हो सकता है। यही बात आरबीआई, जो विश्व बैंक के भारत के कंट्री हेड है, उन्होंने भी जब अपनी रिपोर्ट अभी हाल में जारी की थी तो बताया था कि भारत को अगर 2047 तक करना है तो उसे 8% की विकास दर चाहिए। जो उसके लिए सिर्फ वो बताए कि सिर्फ एक काम कर ले, वो काम क्या है कि भारत की जो हमारी आधी आबादी है यानी महिलाएं, उनको रोजगार में बेहतर भागीदारी, जो उनके अंतर है रोजगार का, उसको कम कर लिया जाए तो ये अकेले उसी से हो सकता है। उन्होंने बताया कि शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बेहतर काम हो गया है, महिलाएं पुरुषों से ज़्यादा शिक्षा के क्षेत्र में कहीं आगे आ रही हैं। बस ज़रूरत है कि हमें एक ऐसा माहौल बनाया जाए कि उनकी रोजगार में भागीदारी अगर बराबर बढ़ जाए तो ये बहुत आसानी से भारत इसको प्राप्त कर सकता है। कुछ कई लोग कहते हैं कि भारत तो 10% की भी विकास दर प्राप्त कर सकता है, कोई आश्चर्य नहीं है, अचंभा नहीं है, अगर लैंड रिफॉर्म, लेबर रिफॉर्म कर दिया जाए। हालांकि वो थोड़ा सा क्रिटिकल इशू है, उसको भी छोड़ दिया जाए तो हम कंफर्टेबली कह सकते हैं कि 2047 तक हम आसानी से ये बता रहे हैं और ये सारे आंकड़ा बता रहे हैं, ऐसा नहीं कि सारी सरकारें उसी दिशा में हम चल रहे हैं, हम वहां तक पहुंच सकते हैं। तो अब यह है कि प्रति व्यक्ति आय की स्थिति क्या है। भारत की प्रति व्यक्ति आय 2004 में 624 डॉलर से बढ़ के 2014 में 1560 डॉलर हुआ और 2022 में ये सॉरी 2411 डॉलर हो गया है।
हालांकि अभी 13,846 से बहुत कम है, लेकिन हम जैसे अभी कहा कि ये हमारी जो अर्थ, ये उस दौर का समय है 4 से 14 या 23 तक, जिसमें हमारा जो है जनसंख्या भी तेजी से बढ़ रही थी। हालांकि अब हमारी जनसंख्या प्रतिस्थापन दर के आसपास आ गई है, यानी बहुत धीरे से, यानी सैंतालीस पचास तक उम्मीद है कि 1.5 अरब होगी या 160 अरब होगी, 160 करोड़ होगी, लेकिन जीडीपी कई गुना हो जाएगी, 10 गुना हो जाएगी, इसलिए ये लक्ष्य कोई बहुत मुश्किल नहीं है। ठीक है, जो ये कह रहे हैं कि देश में ये तो है कि जीडीपी और प्रति व्यक्ति तो बढ़िया चल रहा है, लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं है कि आय का असमानता बढ़ रही हो। ऐसा नहीं कि जो लाभ है, जो एक और आरोप लगाया जाता है कि जो लाभ है वो कुछ ही लोगों तक सीमित है, तो उसको लेकर ये कहते हैं कि कई विशेषज्ञ जैसे देख खुद ही कहते हैं कि प्रति, प्रति व्यक्ति वाले लोगों की वास्तविक समृद्धि को प्रतिबिंबित नहीं कर सकती और अर्थव्यवस्था में असमानताएं तेजी से बढ़ रही हैं। कुछ लोग कहते हैं, आप लोग भी सुनते होंगे, लेकिन जो गिनी इंडेक्स है ये जो बताता है कि अर्थव्यवस्था में कितना असमानता है, वह 2004 में 34.4% था, यानी कि गिनी कोफिशिएंट 2004 में 34.4% था और 2021 में 34.2% है। यानी कि कहीं ना कहीं कमोवेश रूप से जो असमानता का स्तर है वही है। अगर आप हमारे रेगुलर क्लास को फॉलो कर रहे होंगे तो जो इनकम टैक्स का डेटा भी है वो भी ये बताता है कि आय का जो असमानता घट, जो, आ, घट रही है, जो अमीर लोगों की इनकम टैक्स दर जो देने की क्षमता है उनसे ज़्यादा जो मिडिल वाले हैं उनकी बढ़ रही है और निम्न वाले की भी बढ़ रही है, लेकिन मिडिल वालों की थोड़ी ज़्यादा बढ़ रही है, इसीलिए अंतर दिख रहा है। लेकिन एक्चुअल में आय की असमानता, यानी जितने भी डेटा हैं, गिनी कोफिशिएंट तो बता ही रहा है कि बहुत ज़्यादा, मतलब कोई अंतर कम ही हुआ है, बढ़ा नहीं है। यानी कि इस पैमाने पर भी हम उसी, जैसे तीन पैमाना था, आर्थिक वृद्धि, जीडीपी की वृद्धि दर और प्रति व्यक्ति आय, वो हमने देख लिया। गिनी कोफिशिएंट यानी असमानता भी कम नहीं हो रही है, बढ़ नहीं रही है, ये भी अच्छी बात है। तीसरी बात यह है कि मुद्रास्फीति और जो विनिमय दर होता है, विदेशी मुद्रा के साथ जो विनिमय दर, उसकी क्या स्थिति है, उसमें भी देखें तो पिछले काफी समय से, है ना, पिछले काफी समय से जो भारत की मुद्रा दर है मोटे तौर पर आरबीआई के चार परसेंट प्लस माइनस टू, यानी जो माइनस टू से लेके छः जो मॉनेटरी पॉलिसी कमीशन के लिए जो मैंडेट है उसके आसपास ही रह रही है मुद्रास्फीति, जिसे एक आइडियल मुद्रास्फीति माना जाता है। और जो 600 अरब डॉलर से ज़्यादा, अब तो 619 अरब डॉलर से ज़्यादा जो विदेशी मुद्रा है वो भी हमें बता रही है कि हम किसी भी विदेशी अवमूल्यन को, जो विदेशी मुद्रा का अवमूल्यन है उसको भी लेकर हम अपने को संरक्षित रख सकते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर हम अपनी मुद्रा स्फीति पर ध्यान रखें, अपने जो विदेशी मूल्य अवमूल्यन है उसको ध्यान रखें, हम जो शिक्षा स्वास्थ्य इस क्षेत्र में काम करते रहें, इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश करते रहें और हम सिर्फ जो कर रहे हैं वही करते रहें, विकास पर ध्यान देते रहें, तो हम बड़े आसानी से दो हज़ार सैंतालीस तक भारत एक विकसित देश हो जाएगा, यानी एक उच्च आय वाला देश जहां पे प्रति व्यक्ति आय तेरह, तेरह हजार आठ सौ छियालीस डॉलर से ज़्यादा, इसमें अस्सी से गुणा कर लीजिए, तेरह हजार में अगर अस्सी से गुणा करें तो लगभग चौदह पंद्रह लाख रुपए एक वार सालाना के आसपास जो है प्रति व्यक्ति आय हमारी आज के दाम पे हो जाएगी। ठीक है, तब तब माना जाएगा कि भारत एक विकसित देश है। ठीक है, हालांकि ये कहते हैं कि भाई अब, अब चूंकि विशेषज्ञ हैं तो इनको ये भी लगाना पड़ता है, हम भी कह रहे हैं कि अगर को, कोरोना आ गया, कोरोना जैसी कोई आपदा आ गई, या कोई बहुत भयंकर विश्व युद्ध हो गया, या कोई बहुत राजनीतिक उथल-पुथल हो गई, तब उस स्थिति में ये चीज़ें नहीं हो पाएंगी। अन्यथा अगर जैसे चल रहा है ऐसे चलता रहा तो भारत बड़े आसानी से अपने उस लक्ष्य को प्राप्त कर लेगा। अगला जो न्यूज़ है वह है कि भारत के आईटी कंपनियों पर रैंसमवेयर अटैक। देखिए अभी मामला इसलिए चर्चा में है क्योंकि एचसीएल कंपनी है, अभी बीस दिसंबर को उसने अपना जो डेटा, तिमाही डाटा वो देती है, रिपोर्ट देती है, उसमें उसने कहा कि उसके जो क्लाउड जो सर्विस है उसमें कई सारे रैंसमवेयर अटैक आए हैं। ठीक है, ऐसे में महत्वपूर्ण ये हो जाता है कि रैंसमवेयर क्या होता है, कैसे ये काम करता है, और इसका प्रभाव मतलब भारत में देखा जाए तो इसका प्रभाव कितना है और क्यों ये आईटी कंपनियों की, अगर जैसे देखा जाए कि भारत में इनका प्रभाव बहुत ज़्यादा है तो क्यों आईटी कंपनियों को ये ज़्यादा प्रभाव कर रहा है। ठीक है, आइए चलिए हम एक एक करके देखते हैं। चर्चा में क्यों है, क्योंकि पिछले 20 दिसंबर को आईटी सेवा प्रदाता एचसीएल टेक्नोलॉजी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, उसने अपना एक त्रैमासिक रिपोर्ट, एक क्वार्टरली रिपोर्ट होता है जो जारी किया जाता है अपने शेयर होल्डर्स के लिए, उसमें इसने स्वीकार किया कि उसका जो क्लाउड वातावरण है वो रैंसमवेयर घटना से प्रभावित हुआ है। हालांकि उसका बहुत गहरा प्रभाव नहीं पड़ा है इसने कहा है, और उसको काबू में कर लिया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी कहीं ना कहीं शेयर मार्केट पे इसके इसी बात की वजह से भी उसके जो है शेयर मार्केट में कमी आई है। इसलिए एक चर्चा तो हो ही गया है। आ, कुछ दिन पहले आप लोगों को अगर याद होगा तो एम्स में जो है इसी तरह का रैंसमवेयर अटैक हुआ था, जिसमें एम्स की सर्विसेज हैक कर ली गई थी और उसको उसकी बहुत सारी सूचनाएं इंक्रिप्टेड कर गई दी गई थी, यानी कि एम्स के लोग उस सूचनाओं तक पहुंच नहीं पा रहे थे। तो ऐसे में प्रश्न यही है कि एच सी एल पर रैंसम हमले के बारे में हम क्या जानते हैं। देखिए, जो एच सी एल है ये एक टेक्नोलॉजिकल कंपनी है। ये भारत में आ, कई बार क्या होता है, जैसे कि सॉफ्टवेयर क्षेत्र की कंपनी है, कई सारे लोगों को end to end service provide करती है, सॉफ्टवेयर सर्विस प्रोवाइड करती है, क्लाउड सर्विस प्रोवाइड करती है। कई सारे लोग जो है, कई सारी कंपनियां, कई सारी जो क्षेत्र, निजी क्षेत्र हैं, वो अपने सूचनाओं के लिए, अपने ग्राहकों के जुड़ने आदि के लिए इसके सिस्टम का प्रयोग करते हैं। और यह खुद जो है कई सारे सॉफ्टवेयर भी बनाती है और उस तरह की चीज़ों को बेचती है। इस पे हाल ही में रैंसमवेयर अटैक हुआ है और रैंसमवेयर में जो है अटैक के बाद, हालांकि इसने माना है कि उसका बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये एक चिंता का मुद्दा बन गया है और हमारे लिए रैंसमवेयर को समझना महत्वपूर्ण हो जाता है। तो रैंसमवेयर हमला क्या होता है, तो आप जैसे नाम से ही लग रहा है रैंसम, यानी किसी से जैसे गुंडा आदि हो और वो किसी से वसूली कर रहा, दादागिरी या रंगदारी वसूल रहा हो या फिरौती कर रहा हो, ये एक्चुअल में कुछ उसी तरह का होता है। बस इसमें ये होता है कि इसमें ये जो प्रक्रिया अपनाई जाती है, इसमें जो अगवा किया जाता है या जो जो उसको किया जाता है वह आपके इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी यानी आपका जो आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उस पर ये किया जाता है। एक वायरस होता है उसके जरिए किया जाता है और जो हैकर्स होते हैं वह इसमें जैसे किसी भी सिस्टम पे अटैक करते हैं तो उस सिस्टम को हैक करके उसके जो डेटा तक पहुंच बनाते हैं और उस डेटा को कोडिफाई कर देते हैं या इनक्रिप्टेड कर देते हैं, यानी उस उसको आप न आप उसको न पढ़ सकेंगे न जान सकेंगे, डिलीट नहीं करते हैं। बदले में वो वहाँ पे उसको ये कहते हैं कि आप हमें इतना पैसा दो तो हम इस डेटा को आपको फिर से डिक्रिप्ट कर देंगे या फिर से आपके लिए उपलब्ध करा देंगे, अदरवाइज ये डेटा समाप्त हो जाएगा। ये है सिंपल से तरीके से रैंसमवेयर की प्रक्रिया। ठीक है, इसमें जो होता है कि इसका जो मेन होता है कि इसके ज़रिए कई सारी घटनाएं देखी गई हैं, खास तौर से भारत में जो आईटी इंडस्ट्री है उस पे। हम अभी अगर आंकड़ा देखें कि रैंसमवेयर हमले चिंता का विषय क्यों है, तो भारतीय कंपनियां जो है तेजी से रैंसमवेयर हमलों का शिकार बन रही हैं। सोफोस एक साइबर सुरक्षा कंपनी है, उसके द्वारा किए गए 2023 में एक अध्ययन कहा गया था, पता चला था कि तिहत्तर प्रतिशत जो है संगठनों में रैंसमवेयर हमलों का शिकार होने की सूचना दी। जो भी इस तरह के आईटी और कॉरपोरेशन है उनको 73 परसेंट में कहीं ना कहीं रैंसमवेयर हमलों के शिकार मिले और पिछले वर्ष जो है ये सत्तावन प्रतिशत थे, यानी कि कहीं ना कहीं सत्तावन और तिहत्तर, सोलह परसेंट ज़्यादा।
अगर और चलो ये तो प्राइवेट संस्था है, अगर हम भारत की जो मेन कह सकते हो कि आ, जो कंप्यूटर, किसी भी कंप्यूटर आपदा के लिए साइबर सुरक्षा, साइबर आतंकवाद और उसके लिए जो आईटी एक्ट 2000 के तहत जो मेन नोडल एजेंसी है भारत की computer emergency response team, CERT In बोलते हैं, उसके द्वारा जो आंकड़े जारी किए गए उसमें बताया गया कि 2022 की पहली छमाही में देश में रैंसमवेयर घटनाओं में इक्यावन प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। यानी कि ओवरऑल जो रैंसमवेयर की घटनाएं हैं पहली छमाही में ही इक्यावन प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। उसमें से ही अधिकांश जो है हमले डेटा सेंटर, IT, TES क्षेत्रों में हो रही है। ठीक है, अब प्रश्न ये है कि रैंसमवेयर हमले आईटी संगठनों को ही निशाना क्यों बनाते हैं? देखिए, आईटी संगठन अगर कोई आईटी, ये जो जो रैंसमवेयर वाले काम करते हैं ये एक्चुअल में साइबर क्रिमिनल्स होते हैं, या साइबर टेररिस्ट तो नहीं कह सकते हैं, साइबर क्रिमिनल होते हैं। तो इन इनका जो मेन मोटिव होता है, वो मेन जो टारगेट होता है वो साइबर फर्म से ही होती हैं, क्योंकि उन्हीं के पास डेटा, देखिए जो एक फर्म है जो अपना रिटर्न डेटा भी रख रही है और उसमें भी रख रही है, उसके कंप्यूटर पे कर लोगे, कह अरे यार हैंग कर ले, कोई बात नहीं, हम फॉर्मेट मरा लेंगे। लेकिन जो जो संगठन पूरी तरह से साइबर उसके उस पर ही है, क्लाउडिंग या इस तरह की चीज़ें जो सॉफ्टवेयर बनाती है या इस तरह की चीज़ें बनाती है जिसके कस्टमर साइबर सॉफ्टवेयर से है या साइबर उससे जुड़े हैं, अगर उस पर हमला करते हैं तो आप सोचिए कि जो कंपनी है सबको क्लाउडिंग दे रही है, अगर उस पर हमला कर लिए कोई तो वो उसकी साख ज़्यादा लगी रहती है, फिर वो अपने उस डेटा को बचाने के लिए और नहीं कुछ तो अपने साख को बचाने के लिए मनमाना पैसा देने के लिए तैयार हो जाती है। क्यों? क्योंकि अगर वैसा नहीं करती है तो जो उनके जो उनके कस्टमर या जो उनके डेटा होंगे, अगर वो पता चल जाए कि वो इस तरह से ब्रीच हो गए या वो चले गए, तो कहीं ना कहीं उनका पूरा मार्केट ध्वस्त हो जाएगा। दूसरी चीज़ें और जो आती हैं इसमें जो है ना, जो आईटी संगठन है और जो सॉफ्टवेयर विक्रेता बहुत सारा मूल्यवान डेटा रखते हैं, जिसमें आईपी जो है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जैसी संवेदनशील जानकारियां भी होती हैं। कई सारे लोगों के सॉफ्टवेयर जैसे ये लोग बेच रहे होते हैं उसमें सब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट होती है, उस तक जो है कहीं ना कहीं एक तरह से कह सकते हो कि ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का जो है बैंक है, ये लोग बैंक पे ही जो है वो धम वो करके तो बैंक से ये उसी तरह से इनको लेते हैं। तीसरा जो है कि इसमें जो ज़्यादातर आईटी संगठन होते हैं उनके पास जो डेटा होता है उसमें कई सारे निजी संगठनों के ग्राहकों के डेटा होते हैं, उसमें बहुत सारे फ़ोन नंबर, उनकी सूचना, उनके वित्तीय लेन देन, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और अगर वो रैंसम नहीं देते हैं तो वो उसका इस्तेमाल करके आगे जो है, आगे बहुत सारे लोग उसको लेने वाले तैयार हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि और आगे फ्रॉड करने वाले लोगों को या चीटिंग या इसी तरह के साइबर अपराध करने वाले लोगों को वो डेटा बेचा जा सकता है। साथ ही इसमें से ज़्यादातर जो आईटी संगठन है, खासतौर से क्लाउडिंग कंप्यूटिंग को लेकर, वो नए नए प्रौद्योगिकी अपनाते रहते हैं, जिसमें साइबर सुरक्षा को लेकर उतना ध्यान नहीं दिया जाता है, जिससे ये आसानी से शिकार बन जाते हैं किसके, रैंसमवेयर साइबर अटैक के बारे में। ठीक है, आप क्या किया जाना चाहिए भाई? निश्चित रूप से जो सर्ट इन है वो बता ही रही है कि इस तरह के हमलों से रोकने के लिए आप अपने यहाँ जो उसकी सुरक्षा व्यवस्था है उसको लगातार ध्यान में रखते रहिए। यानी नई नई चीज़ें जो ये लोग लाते हैं उसके कारण कई बार ये जो सुरक्षा से समझौता हो जाता है उस पर भी ये ध्यान रखें, तभी इस तरह की चीज़ों से बचा जा सकता है। क्योंकि जाहिर सी बात है, आप किसी को हमला करने से तो भाई कोई कहाँ बैठ के साइबर वर्ल्ड में कहाँ से कहाँ हमला कर रहा है और उसको आप नहीं रोक सकते। आप अपनी सुरक्षा को मजबूत कर सकते हैं, आप अपनी जागरूकता को बढ़ा सकते हैं, उसके जरिए आप इस तरह के हमले से बच सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न, अगला जो न्यूज़ है हमारा वो है कि भारत के विदेश मंत्री पाँच दिवसीय यात्रा पे जो है 25 दिसंबर यानी कल से 28 दिसंबर तक की यात्रा पे जो है मास्को की, मतलब रूस की राजधानी मास्को के दौरे पर हैं। ये चर्चा में क्यों है या इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि देखा जाए तो हर वर्ष पिछले कह सकते हो वर्ष 2000 से हर वर्ष एक दूसरे के राष्ट्राध्यक्ष, कभी रूस के राष्ट्राध्यक्ष आते थे, कभी भारत के राष्ट्राध्यक्ष या शासना सॉरी शासनाध्यक्ष जाते थे, एक दूसरे के देशों में समिट शिखर समिट मतलब समिट सम्मेलन होता था। समिट मतलब नेतृत्व, शीर्ष स्तर के नेतृत्व का सम्मेलन होता था। जैसे कभी भारत के प्रधानमंत्री रूस चले जाते तो अगले बार रूस के रूस के राष्ट्रपति भारत आते थे। सितंबर 2021 सॉरी दिसंबर 2021 में लास्ट में जो है रूस के राष्ट्रपति भारत के आए थे। इसके बाद फरवरी 2022 में यूक्रेन युद्ध शुरू हो जाने के बाद दिसंबर में प्रधानमंत्री जी नहीं गए और इस बार भी उनको जाना था, जाने का एक शेड्यूल था, लेकिन इस बार भी कुछ इस तरह की परिस्थितियां या जो भी कारण रहा हो, इस बार भी उन्होंने वो नहीं जा सके। ऐसे में निश्चित रूप से रूस हमारा एक महत्वपूर्ण सहयोगी है। ये बात भारत का विदेश मंत्रालय कहता है कि वो हमारा ट्रस्टेड फ्रेंड है और वो उसका जो हमारा स्ट्रेटेजिक रिश्ता तो बहुत बहुत लोगों के साथ है, लेकिन वो स्पेशल स्ट्रेटेजिक रिलेशन रूस के साथ है, उसको महत्व में देते हुए भारत के विदेश मंत्री पाँच दिवसीय यात्रा पे जो है रूस गए हैं। वहाँ पे कई सारी चीज़ों पर इनकी संभावनाएं हैं। कुछ जो वैश्विक स्तर पे जियोपॉलिटिक्स या डिप्लोमेटिक चीज़ें चल रही हैं उनमें भी कहीं ना कहीं इसको लेकर जोड़ा जा रहा है, क्योंकि अभी हाल ही में देखा गया है कि पाकिस्तान के सेनाध्यक्ष और वहाँ का आईएसआई चीफ दोनों ही अमेरिका के विदेश मंत्री अमेरिका गए थे। वहाँ के जो और कह सकते हो कि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि वहाँ का सेना चीफ और आईएसआई चीफ एक साथ कहीं यात्रा करने गए हों।
और वहाँ पे वहाँ के विदेश मंत्री से मिलते हैं। वहाँ की एक सीआईए की ही हेड है, वो रही है न्यू न्यूलैंड करके है, विक्टोरिया न्यूलैंड। वो वो उसका, उसके बारे में माना ही जाता है कि वो जहाँ जाती है षड्यंत्र या कियोस्क करती रहती है। तो उससे मिली और उसके बाद ही कई सारी घटनाएँ देखने को मिलने लगी, जैसे कि भारत में अभी पूंछ और राजौरी में जो इस तरह के आतंकवादी कृत्य हुए हैं, या अभी जो हूती आंदोलन, हूती वो लोगों का चल रहा है कि भारत के ऊपर, भारत आते हुए जहाज़ों पर हमले हो रहे हैं, जिसमें हमले होने के साथ ही अमेरिका कह दे रहा है कि ईरान का साथ है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होती जा रही है। हम अभी आगे कभी चर्चा करेंगे उस पर कि क्या भारत और अमेरिका का संबंध साल भर का पूरा कभी बताएंगे। तो उस दौर, उस संदर्भ में, उस परिप्रेक्ष्य में कि कहीं खट्टे मीठे चीज़ें होते रहते हैं, तो भारत के विदेश मंत्री रूस के यात्रा पे हैं। तो आइए इसको हम समझते हैं। आ, चर्चा में क्यों है, क्योंकि प्रधानमंत्री लगातार दूसरे वर्ष भी शिखर सम्मेलन के लिए नहीं गए हैं। ऐसे में विदेश मंत्री जयशंकर को जाना ही था। रूसी नेतृत्व से मिलने के लिए पाँच दिवसीय यात्रा पर मास्को पहुंचे हैं और ये माना जा रहा है कि ये यात्रा दोनों देशों के बीच चर्चा का या संबंधों का एक विशेष हिस्सा है। देखिए, आप ये कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री को जाना चाहिए, नहीं गए, तो जी ट्वेंटी में रूस के राष्ट्रपति को भी आना चाहिए, नहीं गए। कई बार ऐसा नहीं है कि हमारे उनके बीच में दूरियां बढ़ गई है, कई बार कई सारी मजबूरियां होती हैं, उसको आदमी ध्यान में रख के इस तरह के कार्य हो सकता है, व्यस्तता रही हो, हो, तक, हो सकता है कुछ और रहा हो, जो भी चीज़ें हैं। ऐसे में अब प्रश्न ये है कि भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन, क्योंकि शिखर सम्मेलन होता रहा है। देखिए, भारत और रूस का जो संबंध है वो बहुत पुराना है, वो आप सब लोग जानते होंगे। और वो संबंध जो भारत का विदेश मंत्रालय कहता है कि बहुत ही गहराइयों तक रहा है, उसका जो स्ट्रेटेजिक संबंध रहा है कई समय, और ये ट्रस्टेड फ्रेंड रहा है। रूस ने हमेशा जब भी मदद ज़रूरत पड़ी है भारत को मदद की है और भारत ने भी रूस की मदद की है। ये नहीं कह सकते कि भारत ने रूस की मदद नहीं की है। ये बात वहाँ के वर्तमान राष्ट्रपति स्वीकार करते हैं कि जब उनसे पूछा गया कि भारत जो है, रूस कह रहा है कि कहे कि भारत पे मामूली दबाव नहीं है रूस के हमारी हमारी आलोचना करने के लिए और हमसे पेट्रोलियम न लेने के कारण। ये भी कहीं एक कारण है भारत पाकिस्तान, भारत और अमेरिका के जो स्ट्रेटेजिक संबंध है उनके बाद भी कुछ थोड़ा बहुत खटास आने की। ठीक है, तो दोनों देशों के संबंध बहुत गहरे हैं, दोनों देश एक दूसरे के साथ काफ़ी गहराई से जुड़े रहे हैं। ऐसे में अब यह है कि दोनों देशों के बीच वर्ष 2000 से देखा जाए तो वर्ष हर साल एक दूसरे के राष्ट्राध्यक्ष एक दूसरे के देश में जाते हैं। जैसे कभी रूस के राष्ट्रपति आ गए तो कभी भारत के राष्ट्रपति चले जाएंगे। इस तरह की इक्कीस ट्वेंटी वन वार्षिक बारी बारी से देखा जाए तो 21 वार्षिक शिखर सम्मेलन हो चुके हैं। और जो सबसे अभी लेटेस्ट है वो 6 दिसंबर 2021 को रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की यात्रा थी भारत की।
और इसके बाद आ, आ, हमारे प्रधानमंत्री को जाना था, लेकिन 22 फरवरी 2022 को फरवरी 2022 को जो है रूस यूक्रेन युद्ध हो जाता है, उसको लेकर काफ़ी सारी चीज़ें हो जाती है। ऐसे में प्रधानमंत्री उससे बचे वहाँ जाने से, क्योंकि निश्चित रूप से कई बार जैसे आप आपके और भी सारे देशों से संबंध है, आप उस समय वहाँ पे कई बार क्या होता है कि पोस्चरिंग, सबको पता रहता है कि वो युद्ध कर रहे हैं, हम रूस की आलोचना नहीं कर रहे हैं, इतना ही कम है कि हम रूस के साथ जाके वार्षिक शिखर सम्मेलन कर रहे हैं, ये भी एक तरह से कहीं ना कहीं एक पोस्चर गलत हो जाता है। ठीक है, तो ये बातें हुई और युद्ध छिड़ने के बाद प्रधानमंत्री नहीं गए। रूस के राष्ट्रपति को आना था जी ट्वेंटी में, लेकिन वो भी नहीं आए क्योंकि उनको इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने लुकआउट नोटिस जारी कर दिया है, तो वो बचे हैं भारत आने से। तो ये चलता रहा है। इस बार भी जाना था, लेकिन चूंकि कोई शेड्यूल या इस तरह के कारण नहीं गए हैं, तो उसी के लिए जो है हमारे रक्षा मंत्री, हमारे विदेश मंत्री वहाँ के पाँच दौरे की दिवसीय यात्रा पर गए हैं। इसमें जो संभावित मुद्दों की चर्चा की उम्मीद है कि पहले तो आर्थिक संबंधों के लिए वहाँ के उप प्रधानमंत्री और उद्योग और व्यापार मंत्री से भी मुलाकात करेंगे, यानी आर्थिक संबंधों को भी टटाला जाएगा। साथ ही में द्विपक्षीय, बहुपक्षीय, अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चर्चा के लिए जो है वहाँ के जो विदेश मंत्री और उप प्रधानमंत्री रूसी के, रूस के आ, नाम क्या है, सर्गेई लावरोव, उनसे भी मुलाकात होगी। और मुलाकात जब इनमें होगी तो इसमें चर्चा होने की बात है कि उसमें देखिए कि व्यापार की बात होगी, कनेक्टिविटी की चर्चा होनी है, ब्रिक्स की चर्चा होनी है और इसके विस्तार को लेकर बात चल रही है। हालांकि फ्रांस इसमें आना चाह रहा है, लेकिन अब देखिए क्या बात होती है। संयुक्त राष्ट्र संघ और शंघाई सहयोग संगठन जैसे बहुपक्षीय प्लेटफार्मों पर भी सहयोग, रक्षा सहयोग और यूक्रेन युद्ध आदि के इन सभी चर्चाओं, इन पर मुद्दों पर रूस के विदेश मंत्री के साथ चर्चा होगी। ठीक है, अब प्रश्न ये है कि विदेश मंत्री की यात्रा क्यों महत्वपूर्ण है। थोड़ा सा बता देता हूं कि देखिए इस समय जो परिस्थितियां चल रही है उसमें यह कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं अमेरिका और भारत के बीच में कुछ न कुछ ऐसा है जो कुछ गड़बड़ है, क्योंकि धीरे अगर देखा जाए कि अमेरि पाकिस्तान के सेनाध्यक्ष का और वहाँ के आईएसआई चीफ का अमेरिका के विदेश मंत्री से मिलना और भी कई सारी अमेरिका की ऐसी पोस्चरिंग हो रही है जो कहीं ना कहीं जैसे पन्नू का मामला या इस तरह के मामला, इतना छोटे से मामले को इतना एक्सकलेट करना और भारत के दूतावास पे हमला होना, वहाँ के हमारे हिंदू मंदिरों पर हमला होना, उसका उस तरह से कोई ध्यान नहीं देना, ये कई सारी चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं भारत अमेरिका के संबंधों को लेकर थोड़ा गड़बड़। ये भी था कि हमारे गणतंत्र दिवस के जो है अतिथि होंगे अमेरिका के राष्ट्रपति, हालांकि उनकी व्यस्तता थी, भारत ने फ्रांस को न्योता दिया और उन्होंने स्वीकार भी कर लिया है। ऐसे में कोई सारी चीज़ें हैं तो जो समय यात्रा तो ये द्विपक्षीय संबंधों का होना चाहिए, शिखर सम्मेलन का, लेकिन चीज़ें ऐसी है, ऐसे में अगर भारत के विदेश मंत्री जा रहे हैं तो निश्चित रूप से वो कह रहे हैं, विदेश मंत्रालय कह रहा है कि देखिए कि समय की कसौटी पर खरी उतरी भारत रूस साझेदारी स्थिर है और रिसाइलेंट है और विशेष और विशेषाधिकार प्राप्त रणनीति साझेदारी है, यानी स्पेशल है और प्रिविलेज्ड स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है। आम स्ट्रेटेजिक पार्टनर नहीं है, प्रिविलेज्ड हैं एक दोनों दोनों देश एक दूसरे के स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में। और ये कई क्षेत्रों में दिखता है, जैसे रक्षा के क्षेत्र में भारत का रूस के साथ दीर्घकालिक और व्यापक सहयोग है। और ये सहयोग सिर्फ क्रेता विक्रेता के रूप में नहीं है, शुरुआत क्रेता विक्रेता के रूप में हुई, लेकिन भारत और रूस ज्वाइंटली कई सारी चीज कर रहे हैं। ब्रह्मोस उसका एकमात्र उसका एक उदाहरण है, जो आप देख सकते हैं कि दुनिया की सबसे सोफिस्टिकेटेड क्रूज मिसाइल तैयार है और उसको दुनिया के कई सारे देशों में उसको लेने के लिए तैयार है। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं तकनीकी सहयोग क्रेता और विक्रेता के कहीं आगे निकल चुका है। आज अगर भारत का जो रक्षा निर्भरता है रूस की, रूस पे, तो वह 60 से 70 प्रतिशत ज़्यादा है। इसको लेकर भारत चिंतित है, किसी भी एक देश पे इतनी ज़्यादा निर्भरता ठीक नहीं है। ऐसे में उसको डाइवर्सिफाई कर रहा है, फ्रांस को भी ला रहा है, स्वतः बना रहा है, अमेरिका के साथ भी कर रहा है, लेकिन अभी भी मोर देन 50 परसेंट हमारे रक्षा सहयोग के लिए हम रूस के साथ ही सहयोगी के रूप में हमारी भूमिका अदा हो रही है। साथ ही में रूस यूक्रेन युद्ध होता है, वहाँ से तेल की कीमतें जो है अंतर्राष्ट्रीय कीमतें बढ़नी शुरू होती है, रूस पे प्रतिबंध लगता है, लेकिन भारत और रूस चूंकि स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं अपने को, उन्होंने रूस ने भारत ने रूस से पूरी दुनिया के प्रेशर के बावजूद भी अपने हितों को ध्यान में रखते हुए रूस से पेट्रोलियम खरीदता है। और आज के ही न्यूज़पेपर में है, हालांकि वो इतना महत्वपूर्ण न्यूज़, लेकिन क्योंकि उसके कारण पूरे दुनिया में जो पेट्रोलियम क्राइसिस आ सकता था, पेट्रोलियम प्राइस हाई हो सकता था, उसको रोकने में मदद मिली। भारतीय अर्थव्यवस्था में जो विकास को रोक, विकास को बढ़ाए बनाए रखने में, मुद्रास्फीति को रोकने में और अपने इंपोर्ट बिल को मैनेज रखने में जो मदद मिली, तो कहीं ना कहीं रूस को भी इससे फायदा हुआ और भारत को। अब चूंकि भारत ले रहा था तो भारत के आधार पे जो है चीन भी लेने, अब तो सुनने में आ रहा है कि सऊदी अरब भी लेने के लिए रूस से तैयार है। तो ये सारी चीजें हुई। जहां तक रूस यूक्रेन की युद्ध की बात है, रूसी आक्रमण की कभी भी प्रधानमंत्री ने या भारत ने स्पष्ट निंदा नहीं की। हाँ, एक नरसंहार हुआ था उसके बारे में कहा था, और जहां न्यूक्लियर बात की बात हुई तो प्रधानमंत्री ने कहा था कि इस पर संयम रखने की बात है और मामले को शांतिपूर्ण निपटाना चाहिए, लेकिन कहीं भी निंदा नहीं की। इसकी तारीफ रूस के राष्ट्रपति स्वतः कर चुके हैं। तो ये सारी ऐसी कई मामले हैं जो कहीं ना कहीं, और साथ ही में अगर देखा जाए कि परमाणु ऊर्जा का शांतिपूर्ण उपयोग कुंडलकुलम जो नाम की है उसमें दो, दो रिएक्टर शुरू हो गए हैं और तीन चार पाँच में जो है कार्रवाई शुरू हो रही है, और जो कहीं ना कहीं ये बताता है कि भारत और रूस का जो सम, सम, जो संबंध है वह बहुत ही मजबूत है, बहुत ही गहरा है और प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक रिलेशन है, जैसा कि विदेश मंत्रालय कह रहे हैं। इसी को ही मजबूती देने के लिए विदेश मंत्री मास्को की यात्रा पे गए हैं। और कहीं ना कहीं इसका जो, जैसे कहा जाता है ना डिप्लोमेसी में कहीं पे निशाना, कहीं पे निगाहें, कहीं पे निशाना, तो निगाहें तो है ही हैं। हम उधर बता रहे हैं कि अगर आप इधर अन्नू पन्नू नहीं करोगे तो हमारा तो पुराना मित्र है ही है, हम उसके साथ हो जाएंगे, मजबूत हो जाएंगे, ठीक है। हम और देशों के साथ जो है जो कहीं ना कहीं फ्रांस है, और वैसे भी भारत बिग फोर में तो शामिल है ही है, बिग फोर यानी कि अमेरिका, चीन, रूस, भारत, ये चारों ऐसे हैं जिनको अकेले भी कभी इन पर, जैसे अगर ये चार ऐसे देश हैं जो अकेले भी किसी और देश से मुकाबला कर सकते हैं, उसमें स्थिति क्या होगी, न जीतेंगे न जीतने देंगे, दुनिया तबाह हो जाएगी। ऐसी स्थिति इन चारों की है आपस में। ना अमेरिका चीन के युद्ध का कोई निकलेगा, ना अमेरिका रूस के युद्ध का डायरेक्ट कोई निकलेगा, ना अमेरिका भारत के युद्ध का डायरेक्ट निकलेगा, ना चीन भारत के युद्ध का डायरेक्ट निकलेगा। तो ऐसी स्थिति में कोई ऐसा नहीं कि हमें युद्ध चीन के लड़ने के लिए अमेरिका की जरूरत है ना, इसलिए भारत अपने स्वतंत्र विदेश नीति पे चल रहा है। कई सारे फायदे हैं उनको, और उसका फायदा दोनों देशों को होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ऐसी ही चीज़ों को कहीं ना कहीं जो यात्रा है ये रूस के लिए भी सही है और अमेरिका के लिए भी एक हिंट है। और जहाँ तक मेरा अनुमान है कि रूस हिंट कर रहा है यूक्रेन you, यूक्रेन में शांति वार्ता, और हो न सके, हो भी सकता है कि कई बार हो सकता है कि भारत के प्रधानमंत्री रूस और यूक्रेन की शांति वार्ता करा रहे हों, ये अभी मेरा अनुमान है। लेकिन ये भी हो सकता है कि कोई ना कोई तो चाहिए ना बात कराने के लिए, अगुआ तो चाहिए ब्याह में, तो भारत से अच्छा कौन अगुआ हो सकता है, चीन को क्यों रूस करने देने, देना चाहेगा, ठीक है। तो चलिए अब जो भी जैसा होगा हम आगे बताएंगे। नमस्कार।